इस video में आपको मैं बताऊंगा फ्रेंड्स कि कैसे आप MS Excel में formulas का use करके जोड़ घटाव गुना भाग कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और Techmyway YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस video में आपको मैं सिखाने वाला हूं कि कैसे आप formulas का use कर सकते हैं अच्छे तरीके से और जोड़ घटाव गुना भाग कर सकते हैं। साथ ही साथ आप एवरेज, काउंट, मैक्सिमम, मिनिमम ये सारी वैल्यूज़ कैसे निकाल सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आते हैं और हम सीख लेते हैं कि इसमें हम जोड़ कैसे करते हैं, क्योंकि एक्सेल में अधिकतर जा, आप जानते हैं कि काफ़ी लंबा डेटा रहती है और हमको एक साथ सबको जोड़ना रहता है। तो जोड़ने के लिए हम मैनुअली बैठ के कैलकुलेटर से नहीं जोड़ सकते हैं, हम इसमें formulas का use कर सकते हैं ताकि आसानी से सबको हम जोड़ पाएँ और हमारा जो है रिजल्ट अच्छे से आ पाए ईजी वे में। तो जोड़ने के लिए मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल लिया, जैसे कि एक है मंथली बजट का चार्ट, जैसे कि आप देख सकते हैं MS Excel का, और यहाँ पे कैटेगरी बनाई हुई है कि ये सारे खर्चे होते हैं मंथली बजट में। और यहाँ पे जो आपको दिख रहा है यह है एस्टिमेटेड खर्चा, यहाँ पे इतना ये खर्चा हमने अनुमान लगाया हुआ है और ये जो खर्चा है ये एक्चुअल खर्चा है। तो हमको सबसे पहले हम एस्टिमेटेड खर्चा का जोड़ेंगे कि एस्टिमेटेड टोटल खर्चा कितनी हुई है और उसके बाद एक्चुअल खर्चा कितनी हुई है और दोनों के बीच डिफरेंस कितना हुआ, यानी कि दोनों का अंतर क्या है। तो जोड़ने के लिए हम formulas का भी यूज कर सकते हैं और हम मेन्यू से भी जोड़ सकते हैं। तो सबसे पहले मेन्यू की बात करते हैं। तो जोड़ने के लिए या किसी भी ऑपरेशन के लिए एक्सेल में आपको किसी भी सेल का पोजीशन का अच्छे से पता होना चाहिए। जैसे कि ये एक दस हज़ार का जो पोजीशन है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एफ है और थ्री है, एफ थ्री इसकी पोजीशन है। उसी प्रकार यहाँ पे आप देख सकते हैं साढ़े बारह हज़ार में हम क्लिक करते हैं तो ये जी है यहाँ पे और यहाँ पे फाइव, यानी कि बारह साढ़े बारह हज़ार की वैल्यू है जी फाइव, साढ़े बारह हज़ार का पोजीशन है जी फाइव। तो इस तरीके से पोजीशन आपको हमेशा देखना है कि किसकी क्या पोजीशन है। जोड़ने के लिए सबसे पहले मान लीजिए कि हमको दस हज़ार से लेके पाँच हज़ार तक के पूरी पूरे जो यहाँ से लेके लिस्ट है इसको जोड़ना है। तो इसको जोड़ने के लिए सिंपली हम यहाँ क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम यहाँ से इसको ड्रैग कर देंगे, प्लस आने के बाद जो मोटा वाला प्लस आता है और पाँच हज़ार तक लेके जाएंगे। उसके बाद हम ऊपर में होम वाले सेक्शन में से जाएंगे सबसे राइट साइड में और यहाँ पे एक छोटा सा ऑप्शन आपको दिखेगा ऑटो सम। तो ऑटो सम में कर दीजिए क्लिक। तो आप देखिए नीचे टोटल हमारा यहाँ पे आ चुका है एस्टिमेटेड तैंतालीस हज़ार पाँच सौ। अब इसी काम को हम formula के जरिए भी कर सकते हैं। formula के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप ये याद रखिए कि जब भी आप एक्सेल में formula use करते हैं तो सबसे पहले आपको इक्वल टू लगाना है। तो सबसे पहले आप लिखना है आपको इक्वल टू, उसके बाद आपको लिखना है सम एस यू एम, उसके बाद ब्रैकेट, उसके बाद जहाँ से आपको जोड़ना है उसकी पहली पोजीशन, तो हमको दस हज़ार से जोड़ना है तो इसकी पोजीशन क्या है, इसकी पोजीशन है एफ थ्री। तो या तो आप एफ थ्री लिखेंगे या फिर यहाँ दस हज़ार वाले पोजीशन में क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे एफ थ्री हमारा ऐड हो गया। उसके बाद हम लिखेंगे कॉलन, कॉलन दे देंगे। उसके बाद हमको पाँच हज़ार तक का जोड़ना है तो पाँच हज़ार वाले पोजीशन को देख लेंगे क्या है इसका, इसका पोजीशन है एफ एट, तो या फिर एफ एट लिखेंगे या फिर हम पाँच हज़ार वाले पोजीशन में क्लिक कर देंगे तो यह हमारा एफ एट ऐड हो गया।
अब हम ब्रैकेट बंद करेंगे और क्लिक कर देंगे इंटर, तो ये हमारा प्लस होके आ गया है। एक और तरीके से आप फार्मूला को लगा सकते हैं। दूसरा है, आप फिर से जाएंगे और हम इक्वल टू का साइन देंगे सम के लिए, उसके बाद लिखेंगे एस यू एम सम, उसके बाद फिर ब्रैकेट, उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, ऐसे क्लिक करना है जहाँ से आपको जोड़ना है। उसके बाद ड्रैग करके जहाँ तक का जोड़ना है आपको वहाँ तक नीचे तक लेते आइए। नीचे तक लेते आने के बाद आपको कर देना है ब्रैकेट बंद और उसके बाद क्लिक कर दीजिए इंटर। तो देखिए यहाँ इसका जो है जोड़ यहाँ पे आ चुका है। अब मान लीजिए हमको किसी स्पेसिफिक चीज़ों की लिस्ट को जोड़ना है, फॉर एग्जांपल हमको पेट्रोल, शॉपिंग और अदर्स की जोड़ना है, जिसको मैंने हल्का सा हाईलाइट कर दिया है ब्लू कलर से। इनको अगर जोड़ना है सिर्फ और बाकी सबको छोड़ देना है तो वो कैसे करेंगे, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो जिस सेल में आपको रिजल्ट चाहिए वहाँ पे चले जाइए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, उसके बाद इक्वल टू का साइन दूंगा, उसके बाद सम, उसके बाद ब्रैकेट बंद, उसके बाद आपको क्लिक करते जाना है जिस जिसको ऐड करना है, तो पच्चीस सौ को ऐड करना है, उसके बाद कॉलन देना है आपको, उसके बाद अगर ऑटो में लिखा जाता है तो उसको मिटा के फिर से नेक्स्ट वाले को ऐड करना है, फिर कॉलन देना है, उसके बाद फिर से पाँच हज़ार को हम ऐड कर लेते हैं क्योंकि हमको ऐड करना है। उसके बाद हम ब्रैकेट बंद करेंगे, उसके बाद कर देंगे इंटर। तो इन तीनों का टोटल सम यहाँ पे आ चुका है। ये तो हुई सम की बात। अब हम बात करते हैं कि हम एवरेज कैसे निकाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये जो टोटल हमारा यहाँ पे आया है, इन सब का एवरेज क्या है, तो एवरेज निकालना भी काफ़ी आसान है। जिस सेल में आपको एवरेज निकालना है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे, उसके लिए उसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद हम लिखेंगे एवरेज, तो हम एवरेज लिख देते हैं। उसके बाद ब्रैकेट को करते हैं, उसके बाद हम पोजीशन लिखते हैं यहाँ की, जहाँ से जहाँ तक हमको करना है। तो पहली पोजीशन है दस हज़ार, वहाँ पे क्लिक करते हैं, उसके बाद कॉलन, उसके बाद अगर ऑटो में लिखा जाता है एफ थ्री यानी जो आपने क्लिक किया था उसको इरेज कर देंगे। उसके बाद हम जहाँ तक का हमको जोड़ना है तो पाँच हज़ार तक का एवरेज निकालना है, दस हज़ार से लेकर पाँच हज़ार तक का, तो उसमें क्लिक कर दीजिए एफ एट, उसके बाद ब्रैकेट बंद, उसके बाद इंटर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ से लेके इस पूरे सेक्शन का एवरेज यहाँ पे हमने निकाल दिया है फार्मूला के जरिए, इक्वल टू एवरेज, और जहाँ से लेके जहाँ तक का हमको एवरेज निकालना था। अब बात करते हैं काउंट का कैसे निकालेंगे, तो उसका भी फार्मूला होता है, आपको इक्वल टू देना है, उसके बाद C O N T count, count लिखने के बाद फिर से हम करेंगे ब्रैकेट को बनाएंगे, उसके बाद सिंपली जहाँ से जहाँ तक का काउंट करना है वहाँ क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद ड्रैग कर दीजिए नीचे तक जहाँ तक का करना है, और उसके बाद ब्रैकेट बंद, उसके बाद इंटर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे छः आइटम्स हैं, यहाँ पे हम गिन सकते हैं। तो ये काफ़ी काम आता है अगर आपकी काफ़ी जो एक्सेल सीट है काफ़ी लंबी है तो हम एक एक करके नहीं गिन सकते। ये तो छोटी सीट थी इसलिए हमने ऐसे भी गिन सकते हैं, लेकिन अगर काफ़ी लंबी सीट हो तो उसको हमको काउंट करना पड़ता है। काउंट करने के लिए हम काउंट का फार्मूला यूज करते हैं। बात करते हैं मैक्सिमम की, जो भी हमारी डेटा है एक्सेल सीट की उसमें मैक्सिमम वैल्यू क्या है, तो उसके लिए भी हम फार्मूला यूज करेंगे। उसके लिए क्लिक करेंगे इक्वल टू फिर से, उसके बाद लिखेंगे एम ए एस मैक्स, सिर्फ मैक्स लिखना है एम ए एक्स, उसके बाद ब्रैकेट लगाएंगे, फर्स्ट ब्रैकेट, उसके बाद हम फिर से जहाँ तक से जहाँ तक का हमको मैक्सिमम निकालना है क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम नीचे तक ड्रैग कर देंगे और उसके बाद फिर से ब्रैकेट बंद और इक्वल टू, तो ये हमारा मैक्सिमम यहाँ पे देख सकते हैं कि बारह हज़ार हमारा मैक्सिमम है। उसी तरह हम मिनिमम निकालेंगे, मिनिमम निकालेंगे फिर से इक्वल टू, उसके बाद एम आई एन लिखेंगे मिनिमम के लिए, उसके बाद फिर से ब्रैकेट हम करेंगे, फर्स्ट ब्रैकेट लिखेंगे, उसके बाद जहाँ से जहाँ तक का हमको मिनिमम निकालना है वहाँ से पकड़ के हम खींच देंगे, तो यहाँ पे हमारा ऐड हो चुका है। उसके बाद फिर से ब्रैकेट बंद और इंटर, तो ये हमारा मिनिमम वैल्यू भी आ गया, मैक्सिमम वैल्यू बारह हज़ार, मिनिमम वैल्यू पच्चीस सौ। तो इसी तरीके से हमने चार पांच चीज़ें सीखी, एडिशन, एवरेज, काउंट, मैक्सिमम और मिनिमम। अब हम बात करते हैं कि हम एक्सेल में घटाएंगे कैसे। तो घटाने के लिए भी हम फार्मूला का यूज करेंगे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमको एस्टिमेटेड में से एक्चुअल को घटाना है, यानी दस हज़ार में से साढ़े नौ हज़ार को घटाना है। तो इसके लिए भी हम फार्मूला लगाएंगे। सबसे पहले हम देंगे इक्वल टू, क्योंकि जब भी हम फार्मूला लगाते हैं एक्सेल में तो इक्वल टू का साइन देते हैं। उसके बाद हमको जिस भी चीज़ को घटाना है उसको सबसे पहले हम सिलेक्ट कर लेंगे। फॉर एग्जांपल हमको दस हज़ार को घटाना है तो दस हज़ार की पोजीशन है एफ थ्री, या तो हम एफ थ्री लिखेंगे या फिर दस हज़ार वाले में क्लिक कर देंगे, एफ थ्री हमारा यहाँ पे आ गया। उसके बाद हम देंगे माइनस का साइन कीबोर्ड से। उसके बाद सेकेंड वाला नंबर जिसको हमको घटाना है उसमें क्लिक करते हैं तो हमारा है नाइन्टी फाइव हंड्रेड यानी कि साढ़े नौ हज़ार, इसकी पोजीशन है जी थ्री, तो जी थ्री में क्लिक कर देते हैं। जी थ्री में क्लिक करने के बाद हम फिर से क्लिक कर देंगे इंटर, तो यह हमारा डिफरेंस यहाँ पे आ गया है। तो हमने फूड का सिर्फ डिफरेंस निकाला है फॉर्मूला लगा के, और हमारे बाकी चार पांच चीज़ें बाकी है। तो सब में हम फार्मूला नहीं लगाएंगे, बल्कि ये जो फर्स्ट में हमने फार्मूला लगाया था उसी को अप्लाई कर देंगे। और अप्लाई करना काफ़ी इजी होता है। सिंपली आपको माउस को लेके जाना है और साइड में आपको छोटा सा प्लस का आइकन दिखेगा ब्लैक कलर का, उसको पकड़ के आपको नीचे तक ड्रैग कर देना है। तो जहाँ तक आप ड्रैग करिएगा सब में ये ऊपर वाला फार्मूला अप्लाई हो जाएगा और सब जो है माइनस अपने आप हो जाएंगे। तो ये काम आप कर सकते हैं एक्सेल में। ये काम आप किसी भी फार्मूले के तहत कर सकते हैं। अगर आप प्लस करते हैं तो भी ये काम कर सकते हैं, माइनस करते हैं तो भी ये काम कर सकते हैं। कि एक वाले में फार्मूला लगाया, फॉर एग्जांपल हमने फूड वाले में फार्मूला लगाया और उसके बाद बाकी को हमने ड्रैग, यहाँ से फिर हमने ड्रैग कर दिया तो बाकी सब में अपने आप वो सब्ट्रैक्शन का फार्मूला अप्लाई हो गया। तो ये काम आप एक्सेल में अच्छे से कर सकते हैं, यह है एक्सेल की खूबी। तो यहाँ से हमने सीखा कि आप जोड़ घटाव, एवरेज, काउंट, मैक्सिमम, मिनिमम कैसे निकाल सकते हैं। अब हम नेक्स्ट में आते हैं कि हम कैसे गुना कर सकते हैं फार्मूला के जरिए एक्सेल में। तो यहाँ पे देखिए एक एक्सपेंस रिपोर्ट है, यहाँ पे दी गई है कि इतने क्वांटिटी ऑफ बॉक्सेस है और एक बॉक्स की कीमत बीस रुपये है, तो टोटल कितने रुपए खर्चे हो गए। यानी मैंने पच्चीस बॉक्स खरीदे हैं बुक के और एक बॉक्स की कीमत है बीस रुपये, तो मेरे कितने पैसे टोटल खर्चे हुए, तो वो हम कैसे निकालेंगे, इसका भी फार्मूला हम यूज करेंगे। सबसे पहले इक्वल टू का साइन देंगे, हमेशा याद रखिए कि एक्सेल में इक्वल टू सबसे पहले लिखा है कोई भी फार्मूला यूज करने से पहले। उसके बाद जिसको जिसको हमको गुना करना है, तो पहला वेरिएबल जिसको हमको गुना करना है उसको सेलेक्ट करेंगे, तो वहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। 25 को गुना करना है 20 से, तो 25 में क्लिक करते हैं सबसे पहले। उसके बाद हम स्टार का साइन देंगे, जिसको हम गुना का साइन भी बोलते हैं, ये वाला, तो स्टार का साइन दिया। उसके बाद सेकेंड वाले यूनिट को हम सेलेक्ट करेंगे, तो 20 को सिलेक्ट कर लेते हैं, एफ फोर। उसके बाद क्लिक कर देंगे इंटर।
तो हमारे यहाँ पे दोनों का मल्टीप्लिकेशन 500 आ गया। अब जैसा कि मैंने बताया कि आपको सब में एक एक करके करने की ज़रूरत नहीं है, सब में फार्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस सिंपली आपको माउस को ले जाना है साइड में किनारे और छोटा सा प्लस का आइकन है उसको पकड़ना है और पकड़ के नीचे तक खींच देना है। तो ये हमारा सब में मल्टीप्लाई अपने आप हो गया, मल्टीप्लिकेशन का जो फॉर्मूला है अपने आप सब में लग गया है। तो इस तरीके से आप मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट में अब हम आते हैं और बात आखिरी कर लेते हैं डिवीजन की, भाग कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक परचेस रिपोर्ट एक और है, यहाँ पे बताया गया है कि 25 बॉक्स है और 25 बॉक्स की कीमत पच्चीस सौ रुपये लगी है, तो एक बॉक्स की कीमत कितनी है। तो यहाँ पे हमको डिवीजन करना पड़ेगा, भाग देना पड़ेगा किसको, तो पच्चीस को भाग देना पड़ेगा पच्चीस से। तो उसको भी हम करते हैं। सबसे पहले हम इक्वल टू का साइन देंगे, फिर से इक्वल टू का साइन देने के बाद हम पहला वेरिएबल सेलेक्ट करेंगे। तो पच्चीस सौ को हमको सेलेक्ट करना है, तो पच्चीस सौ को सिलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि हमको पच्चीस सौ को भाग देना है पच्चीस से। उसके बाद हम देंगे स्लैश का साइन, यानी कि डिवीजन का ये वाला, तो हमने स्लैश का साइन दे दिया है। उसके बाद हम सेकेंड वाले को सिलेक्ट करेंगे, सेकेंड वेरिएबल पच्चीस, तो ये हमने सेलेक्ट कर लिया, दोनों की पोजीशन हो गई सिलेक्ट। उसके बाद हम फिर से क्लिक करेंगे इंटर, तो यहाँ पे हमारा है प्राइस पर बॉक्स आ गया हंड्रेड रुपीज़, पच्चीस सौ, पच्चीस बॉक्स की कीमत पच्चीस सौ रुपये थी टोटल, तो हमारी एक बॉक्स की कीमत सौ रुपये पड़ी। तो यही चीज़ हम सब में अप्लाई करेंगे। तो अप्लाई करने के लिए मैंने पहले बताया था, आपको साइड में जाना है और छोटा सा प्लस का आइकन बनेगा, नीचे तक खींच देना है और ये सारे फार्मूले इसमें अप्लाई हो जाएंगे और सबका डिवीजन अपने आप यहाँ पे हो गया है। तो बहुत ही आसान होता है एक्सेल में formula ka use करना। बस आप ये दस मिनट की वीडियो को देख के अच्छे से सीख जाइएगा और आप सब अच्छे से formulas को यूज कर पाइएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए मददगार रही होगी और आपके काम में आई होगी। अगर ये वीडियो आपके काम में आई है तो इसे लाइक कर दीजिए, share कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में। और ऐसी वीडियो में लाते रहता हूँ तो मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नई वीडियो में लाऊँ तो आपको पता चल जाए। फिलहाल के इतने फ्रेंड्स, मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।